स्वागत है दोस्तों एक बाद फिर से आपके अपने यूटीब चैनल लार्ण अबोट मेडिसिन में जहां आप आते दवाईयों के बारे में शंपून जान करें दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्तपून होने वाला है क्योंकि आज के इस वेडियो में हम ब्लड प्रेसर से जुड़ी होई दो मुख्य समझ जाएं हाई ब्लड प्रेसर ताथा लो ब्लड प्रेसर इन दोनों में ही प्रियोग ली जाने वाली दवाईयों के बारे में जानेंगे हम जानेंगे यदि किसी व्यक्ति को ब्लड प्रेसर बढ़ जाए उसका ब्लड प्रेसर हाई हो जाए तो डॉक्टर द्वारा उनने कौन कौन सी टेबलेट्स दी जाती है साथ ही कोई व्यक्ति है जिसका blood pressure low हो जाए तो उसे डॉक्टर द्वारा कौन सी टेबलियर दी जाती है किस blood pressure को हम high blood pressure को low blood pressure करेंगे साथ हे किस blood pressure में कौन सी दवा दी जाने चीए ये और इसके अलवभी के अन्य महत्त पूर्ण बात है इस वीडियो में हम जाने के सिर्फ वीडियो को बिना इसकीप के आंग तक देखें मैं हूँ आपका होश्ट मोही दादीच आप देखें अपना इटीब चैनल लर्न अबॉट मैरी से चलिए आशवी कुछ नया सिकते हैं है है लो फेंड्स नमस्ते दोस्तों यह आप सभी को पता है कि ब्लड प्रेसर की जो नॉर्मल रेंज है 120 अपन 80 होती है और इसमें 120 सिस्टोलिक प्रेसर रहता है और 80 डाइस्टोलिक प्रेसर रहता है यदि किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेसर बढ़ जाता है मतलब 120 अपन 80 से ज़्यादा हो जाता है तो इसमें हाई ब्लड प्रेसर कहते हैं और मेडिकल बास हम इसे हाइपर कहते हैं अगर एस्गापल से समझें सब्सक्रणहाई अगर और ग्जांपल समझें जो हो सब 예 ale हो सकता है हनदेड़ उन सेवंटी घ्र चुर्णी ऑन स्टी हो सकता है इस तरह से लो ब्लृट परिसर में रहती है और मरीज को जो भी ृट्रमेंट दिया जाता है यदि वेक्ति को high blood pressure है तो उसके अनुसार दवा दी जाएगी और low blood pressure है तो उसके अनुसार दी जाएगी हाला कि blood pressure में दवईयां दी जाने वालों की जो range है बहुत ही बढ़ी है बहुत ज़्यादा दवईयां है लेकिन ज्यादा तर जो समयने तब शुरुआती तोर में दवईयां प्रियोग ली जाती है उनके बारे में इस वीडियो में जान लेते हैं कौन-कौन शी दवईयां है जो blood pressure में दी जाती है पहले हम high blood pressure में दवगों का प्रियोग लिया जाता है उसके बार में जान लेते हैं उसके बाद में low blood pressure के बार में जानेंगे high blood pressure जो hypertension जब प्रियोग ली जाने वाली दवा है उसमें सबसे पहली दवा है amlodepin tablet और इस amlodepin tablet के सबसे popular brand है amlokine tablet तथा amlowast tablet यह tablet 2.5 mg के strength में 5 mg के strength तदा 10 mg के strength में available है और इसकी ज़्यादा तर चलन में strength है वह 2.5 mg तदा 5 mg है और यह किसी व्यक्ति को इन दोनों से ज़्यादा अच्छा असार नहीं मिलता है तो उन्हें 10 mg की tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है सामयनेते से इसकी जो dose है दिन में एक लेने की शलहा दी जाती है और आवसक्ता होने पर दिन में दो बार भी से दिया जा सकता है साथ इसे खाने के पहले या खाने के बाद कभी भी लिया जा सकता है जब भी मरीज को अवसक्ता हो और अगर regular basis पर patient इसको ले रहाते हैं इसे सुबह नास्तिक बाद ले तो अच्छा result मिलता है और यह जो amlodepin है calcium channel blocker दवाए जो calcium channel को block करके blood pressure को normal रखने का कारी करती है इसमें जो दूसरी दवाए वो है Losartan tablet इस tablet की जो popular brand में वो है Losart tablet तता Losakind tablet यह 25 mg तता 50 mg की strength में बनाई जाती है साथ ही जो Losartan है angiotensin blocker class की दवाए यह blood vessel, heart तता kidney में जो पाया जयनावाले 81 receptor है इनको block करता है जिससे कि blood pressure low हो जाता है और heart तता kidney को भी damage होने से बचाता है तीसरी दवा है tell me certain tablet यह tablet भी angiotensin receptor blocker class की दवा है जो Losartan के similar ही कारी करती है जिस तरह से लोसartan करता है उसी तरह से कारी करती है यह tell me certain tablet 20mg तता 40mg की strength में available है उसकी जो सबसे popular brand है वो है tell mark tablet जिसकी 40mg की tablet तेल मा 40 tablet ज्यादा था डोक्टर द्वारा मरीज को एडवेच की जाती है नेक्स टेबलेट है एनालेप्रेल टेबलेट यहाँ एक ACE inhibitor class की दवा है जिसम एंजियो टेंशिन converting enzyme inhibitor भी कहते हैं यहाँ वेन तता आर्टरी को relax करके blood flow को आसान करता जिससे की blood pressure भी low हो जाता है और normal तक आ जाता है यहाँ टेबलेट 2.5 mg, 5 mg, 10 mg की अलगलग strength में available है और इसकी जो सबसे popular brand है वह है एनाम टेबलेट यह डॉक्टर डेडी कंपनी द्वारा मेंचा जाता है अगली टेबलेट है रेमिप्रेश टेबलेट यहाँ टेबलेट 2.5 mg, 5 mg की अलगलग strength बनाई जाती है इसकी जो सबसे popular brand है वह है रेमिप्रेश टेबलेट थाथा कार्डेश टेबलेट यह भी एनालेप्रेश की तरह ही ACE inhibitor है और यह 2.5 mg की जो strength है बहुत ही ज़्यादा चलन में लाई जाती है और इन्ही सभी टेबलेट का प्रियोग high blood pressure को normal तक लाने के लिए किया जाता है यहाँ पर जो emlodepine टेबलेट है इसका प्रियोग उन जो भी बुजूर्गों में जादातर किया जाता है जिनको arterial ward में थोड़ी कमजूरी रहती है और इसके अलाओ जो low saturn tell me saturn एना लेप्रेल तरह रेमिप्रिल है इसका प्रियोग बुजूर्गों के साथ साथ यंग ए उसको जान लेते हैं इसमें पहली टेबलेट है amlodepine टाथा अटेनलोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट जिसे हम amlokine 80 नाम से ताथा amlopress 80 नाम से जानते हैं यह केल्सियम चैनल ब्लोकर ताथा बीटा एडिनेटिक ब्लोकर क्लास की दवाओं का कॉम्बिनेशन है और इसमें amlodepine 5 mg ताथा अटेनलोल 50 mg की स्ट्रेंद में होता है दूसरी दवा है लोसा अटन ताथा हाइड्रो क्लोर थाइज़ड कॉम्बिनेशन की टेबलेट इसे हम लोसार एच टेबलेट के नाम से जानते हैं यह एंजो टेंट्सियम ब्लोकर ताथा थाइज़ाइड डायूरि नहीं आये वैसे तो बीपी को नियंतित करने के लिए किनकिन दवाओं का प्रियूग लिया जाना चाहिए इसकी जानकारी के लिए आपको बारी की से आर्ट्री जवेन हार्ट उनमें जो रेसेप्टर है उनकी एने टोमी ताथा फीजियोलोजी इनकी जानकारी होना बहुत मोची दवा दिग जाती है तो जो फैसर मोन दुख ंपानी जाती है, उसके बार में जान लेटे है है होने पर दी जाती है वह एमलोडेपिंट 5 मिलिग आमकी टेबलेट इस टेबलेट को देने से व्यक्ति का ब्लड प्रेसर एक बार कम हो जाता है और किसी का बहुत ही ज्यादा हाई हो रखा ब्लेट प्रेसर तो उसे एक इंजेक्शन या एक टेबलेट है जिसका नाम फूसे माइड है इसे हम लेसिक्त नाम से जानते इसकी टेबलेट दी जाएगी एक शिचन दीया जाएगा एक बार यह देने के बाद से कम हो जाएगा फिर इंवलोडेपिंट अससे दे जाएगी इस तरह से इसका ब्लेट प्रेसर कन्रोल एक तो से आगे करवेदि के लिए हाईर सेंटर में भेजा जाता है तो इस तरह से यदि कोई व्यक्ति आता हाई ब्लेड प्रेसर का उसका टीटमेंट किया जाता है अब हम वीडियो में आगे जान लेते हैं यदि किसी व्यक्ति का ब्लेड प्रेसर लो हो जाए जिसम हाइपोटेंशन क्याते हैं तो किस तरह से उसका टीटमेंट किया जाता है वो भी डॉक्टर के दवारा जब भी विकति व सुपीटल में जाता है जिसका ब्लेट प्रेशर लोग हो जाता है तो अगर विकति का ब्लेट प्रेशर थोड़ा और कम हो गया हो तो उसमें क्या करते हैं उसमें जो नोमल सलाइन की ग्लुकोज वोटलिसम ड्रिप कहते हैं इन्फूजन है यह 500 ml की उसे लगाई जाती है एक लगाने पर अच्छा जगर रिजल्ट मिल जाता तो ठीक है ने तो उसे एक और ड्रिप लगाई जाती है जिससे कि उसका जो ब्लड प्रेसर कम हुआ है वो नॉर्मल तक आस कटी है तो ऐसी इस्तती होती है जब ज्यादा तर और परेशन के पहले कोई इनिस्तीशा देते हैं या किसी अन्य कारण से तो उसमय एक इंजक्शन जिसका मदनाम है मेफें टर्मीन इसका प्रियोग लिया जाता है लेकिन इसका प्रियोग सिर्फ आईस्यू में ज्या तर सब्सक्राइब के बढ़िए प्रेशर को नौमल तक लाएजाता है उम्मिद गरता हूं यह जो वीडियो मैं ने बनाए हैं आपके लिए बहुत जानकरि प्रदक होगा और आपको वीडियो-जरूरु से पसंद आया ऊगा यदि वीडियो आपको पसंद आया, तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़ादे ज़ादे इसको शेयर करें, जो किसी और के भी काम आज सकें, और अभी तक आपने अपने YouTube चैनल Learn About Medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हूँ, तो ने सीदी ये बट्रों को दबागर जोर से सब्स